Hello friends, welcome to Minestoriesforyou. और आज हम बात करने वाले हैं vedantu की। जी हाँ, vedantu हायर कर रहा है नॉन सेल्स जॉब में भी, नॉन टीचिंग जॉब में भी और नॉन टीचिंग jobs में भी। टीचिंग जॉब की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इलेवेंथ ट्वेल्थ ग्रेड से लेके हेड ऑफ डिपार्टमेंट बनने के लिए आपको थर्ड से लेके एट्थ ग्रेड के लिए, या आपको टीचिंग में कह दो सिक्स से एट्थ ग्रेड के लिए, and even eleventh twelfth grade के लिए भी टीचिंग के लिए यहाँ पे है। सो ये सारी टीचिंग जॉब भी मैं डिस्कस करने वाली हूँ डिटेल में। साथ ही बताना चाहती हूँ, अगर अकेडमिक काउंसलर और सोशल मीडिया मैनेजर और बहुत सारी आप नॉन टीचिंग जॉब में जाना चाहते हैं, वहाँ पर भी बहुत सारी ओपनिंग है। किस तरह से आपको दोनों जॉब एक्सेस करना है वो भी मैं आपको डिटेल में बता दूंगी। एंड साथ ही मैं आपको बताती हूँ कि vedantu में जब भी अगर आप अप्लाई करते हो ना, मेक श्योर आप अप्लाई करने के बाद अपने मेल्स और अपना फ़ोन नंबर का कॉल्स रेगुलर चेक करें जो भी आए, क्योंकि vedantu के कॉल भी आता है और मेल पे भी अपडेट मिलता है अगर वो आपको नेक्स्ट प्रोसेस के लिए सिलेक्ट करते हैं तो। एंड नेक्स्ट प्रोसेस में आपका होता है इंटरव्यू और एक सब्जेक्ट टेस्ट भी होता है और डेमो राउंड भी होता है। यानी कि अगर आप हायर ग्रेड्स के सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, मैथ, साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री किसी भी सब्जेक्ट के लिए, इंग्लिश के लिए भी, तो वो आपसे उसके टेक्निकल एक इंटरव्यू भी लेंगे जिसमें वो आपसे किसी भी टॉपिक को पढ़ाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए कह देंगे, या आपको उसके टॉपिक पे कोई भी क्वेश्चंस पूछ लेंगे एंड आपको सब्जेक्ट टेस्ट भी देना पड़ सकता है। सो मेक श्योर आपके सब्जेक्ट्स अच्छे हो तो यहाँ पर आप अप्लाई करें। एंड फर्स्ट देखिए, फर्स्ट स्टेप तो डेफिनेटली होती है अप्लाई करना। उसके बाद वो आपको शॉर्टलिस्ट करते हैं, उसके बाद आपको लिंक मिलती है जिससे आप टेस्ट क्लियर करते हैं, फिर आपका इंटरव्यू होता है, फिर एक और डेमो राउंड होता है, टेक्निकल राउंड होता है। इसके बाद अगर आप हायर होते हैं तो आप सिलेक्शन होते हैं, that is permanent job के लिए। एंड vedantu में जैसे आपको पता है सैलरी पैकेज काफ़ी अच्छे हैं, फिक्स बोलेंगे तो फिक्स उतने सैलरी तो आपको मिलनी ही है। एंड uh, जितने आवर्स आपको पूरा ट्रेनिंग भी मिलेगा, प्रॉपर ट्रेनिंग मिलती है, तो ये चीज़ें हैं। लेकिन एक चीज़ मैं बता देती हूँ, अगर आप सब्जेक्ट में बहुत अच्छे हो तो आपको देखिए स्टूडेंट्स हर तरफ के आते हैं, यानी कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इंग्लिश जिन्हें समझ में आए वही आए। बच्चे पढ़ने आते तो हिंदी वाले भी बहुत होते हैं, तो आपको रीजनल लैंग्वेज अगर जिस जहाँ के हो तो वहाँ के स्टूडेंट्स भी आते हैं। आप अगर अपने सब्जेक्ट को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो किसी भी लैंग्वेज में तो आप ईजिली पढ़ा सकते हो। सो, हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं सारी jobs के बारे में। एंड जहाँ तक एकेडमिक काउंसलर और सोशल मीडिया मैनेजर और डिफरेंट jobs की बात है, तो एकेडमिक काउंसलर का जॉब क्या होता है, जब टीचर एक लेसन को पढ़ा देता है, डेमो क्लास ले लेता है, उसके बाद जब आप पेरेंट्स से कांटेक्ट करते हैं कि आपको कैसा रहा आपका सेशन, क्या आप ये पैकेज के बारे में बताएंगे, आप डिटेल में बताएंगे उन्हें, उसके बाद वो उसे खरीदते हैं कि नहीं, तो वो आपकी क्वेरी कन्वर्ट होती है, उसके बेसिस पे भी आपको प्लस पॉइंट में मिलेगा और आपकी एक फिक्स सैलरी भी होती है। तो non technical job, non teaching job और टीचिंग जॉब दोनों ही बहुत इंटरेस्टिंग है और दोनों ही हम देख लेते हैं कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है, क्या प्रोसीजर है।
आपको vedantu की साइट ओपन करनी है, फिर उसके कैरियर्स पे आना है। आप अगर इस तरह से साइट को स्क्रॉल करोगे तो आपको नीचे यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाएंगे कैरियर का। इसके बाद आप यहाँ पर आओगे तो आप देख सकते हो टीचर के रोल्स और नॉन टीचर के रोल्स। सो अगर हम टीचर के रोल की बात करें तो SUBJECT matter Expert है केमिस्ट्री का, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यहाँ पर सारी यहाँ पर मेंशन करी हुई है कि क्लास को डिज़ाइन करना, आपको पोस्ट क्लास असेसमेंट देना, आपको कैसे पढ़ाना है, क्या करना है, सब चीज़ें, मतलब जो भी पीपीटी बनी हुई है उसको आपको देख के पढ़ाना है, मगर उसके पहले प्रिपरेशन करनी है।
यहाँ पर आपको क्या क्या आना चाहिए, सब तरह की डिटेल्स यहाँ मेंशन है और यहाँ पर एक फॉर्म दे रखा है जिसे आपको फिलअप करना होगा। साथ ही अगर आपको SUBJECT matter Expert बनना है, जो भी सिक्स से लेके टेंथ के मैथ्स के लिए, तो उसके लिए रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज चेक करके एक लिंक मिलेगी, उसमें से आपको फॉर्म भरना है, उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो सब भी यहाँ पर बता रखा है। और करिकुलम डिज़ाइनर क्या होते हैं, जो कि करिकुलम डिज़ाइन करते हैं कि किस तरह के कोर्स में क्या क्या चीज़ें आएंगी, वो सब करिकुलम डिज़ाइनर के अंदर आता है। And head of department position है थर्ड से लेके एट्थ ग्रेड, यानी कि यहाँ पर आपको फॉर्म फिलिंग करनी होगी और यहाँ पर आपको देख सकते हो जिस तरह से यहाँ पर लिखा है कि किस तरह से राउंड में क्या क्या आपको देना है। उसके बाद आपका फुल टाइम क्या होगा, वैकेंसीज कितनी है, जॉब की डिस्क्रिप्शन वगैरह कितनी है, क्या क्या स्किल्स रिक्वायरमेंट है। सो, ये वाली जॉब भी बहुत अच्छी है और इन सब में सैलरी काफ़ी अच्छी हाई है, तो मेक श्योर आप इन पे अप्लाई करें। अब बात रही नॉन टीचिंग की जॉब की, तो नॉन टीचर जॉब मतलब सारी टीचिंग जॉब में आपको लिंक्स मिल जाएंगी, जिससे आपको फॉर्म भरना है, फॉर्म भर के आपको अपलोड करना है रेज्यूमे। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया वीडियो में आगे की प्रोसेस आएगी। अब यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो jobs के थ्रू भी, और आप देख सकते हो सीनियर मैनेजर की, deputy manager, associate manager, academic का, academic counsellor, social media manager, art lead, copy lead, manager teacher operations के, मैनेजर ग्रोथ के लिए, इस तरह से एक और पेज भी है, product manager, software engineer, associate ACO, program manager, इस बहुत सारी jobs हैं। सो आप जिनमें भी जॉब में आ, आप लोग जैसे इंटरेस्टेड हो या स्टूडेंट के स्पेशलिस्ट में, तो इसमें देख सकते हो जैसे फ्रेशर्स जॉब भी है बहुत सारी। बस आपको जॉब का डिस्क्रिप्शन देखना है, सब कुछ देखना है। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आप इसके लिए कैपेबल है तो आप यहाँ से अप्लाई करना। अप्लाई के लिए आपको साइन अप करना पड़ेगा एंड then पूरा फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। सो मेक श्योर सारी स्टेप्स प्रोवाइड आप करें फॉलो, और आप उन्हीं जॉब के लिए अप्लाई करें जिसके लिए आपकी क्वालिटी मैच करती हो। एंड इसके बारे में आपको कुछ भी क्वेरी हो, डाउट हो, प्लीज़ आप कमेंट में डालिएगा, मैं ज़रूर डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूँगी।
Hi friends, so don't forget to subscribe Minestoriesforyou and turn on करिएगा नोटिफिकेशन बेल ताकि आपको पता चले मेरा नेक्स्ट वीडियो कब आएगा। Also you can come into playlist and you can watch different playlist and आपको हर तरह के वीडियो मिलेंगे जो आप सर्च कर रहे हैं। Thank you so much.